Hello my dear students, I welcome you in sixth standard maths class. बच्चों आज हम आपके चैप्टर नंबर सेकंड के लास्ट जो एक्सरसाइज है MCQ वो सॉल्व करेंगे। यस, चलिए पहला क्वेश्चन आपको जैसे दिया गया है, tick the correct MCQ type है। इसमें हमें दिया गया है कि अगर मान लेते हैं कि ज़ीरो डिवाइड हो किसी अल्फ़ाबेट से तो आंसर क्या आएगा। आप हमेशा एक चीज़ याद रखें, ज़ीरो चाहे किसी अल्फ़ाबेट से डिवाइड हो, किसी नंबर से डिवाइड हो, उसका आंसर क्या आएगा, ज़ीरो ही आएगा। What is the option A. Second में हमें एक फॉर्मूला दिया गया कि dividend equal to divisor multiply by what, zero, none of this, तो आंसर होगा क्वोशेंट। आपको किससे मल्टीप्लाई करना होगा, क्वोशेंट से। तो ये आंसर बी इसका राइट आंसर होगा। अब आपको यहाँ पे दिया गया है कि मान लेते हैं अगर तीन अल्फ़ाबेट हैं और आपने ए और बी का ग्रुप बना दिया और सी का ग्रुप नहीं बनाया, उसको ऐसे ही छोड़ दिया है, तो ये और मान लो फिर आपने ए को ऐसे ही छोड़ दिया, बी सी का ग्रुप बनाया, तो किसके बारे में बताता है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। क्योंकि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में क्या होता है कि हम कुछ नंबर्स का ग्रुप बनाते हैं और कुछ को ऐसे ही छोड़ देते हैं। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर में हमें एक नंबर दिया गया है one five three eight seven four, divide लिखा गया है टू हंड्रेड एंड फिफ्टीन से। तो अब बताइए कि अगर आप डिवाइड करते हो तो आपको क्वोशेंट और रिमाइंडर क्या मिलता है। तो प्यारे बच्चों ये आपको डिवाइड करके सॉल्व करके देखना है। वैसे इसका जो आंसर होगा वो आंसर होगा बी। ठीक है, अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें दिया गया है कि अगर मान लेते हैं ए और बी सी है, तीन नंबर हैं, और अगर आपने इसका ग्रुप बनाया तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो इसका आंसर होगा बी। किसके इक्वल हो जाएगा, बी। क्यों? क्योंकि आपने यहाँ पे दो नंबर को प्लस किया है और दो नंबर को इंटू किया है, समझ गए, इसके लिए। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको बताया गया है कि multiplicative identity for whole number is, whole number की मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या है, तो इसमें आंसर बताया गया है कि होल नंबर की आइडेंटिटी मल्टीप्लिकेटिव है वन। यस, फिर उसके बाद question number seven, greatest five digit number which is exactly divisible by two thirty six. तो पाँच डिजिट का ऐसा नंबर बताइए जिससे टू थर्टी सिक्स डिवाइड हो सके, तो इसका आंसर क्या होगा, सी। सी वो एक नंबर है जिससे वो डिवाइड हो सकता है। फिर एट क्वेश्चन, मान लो कि ए और बी होल नंबर हैं, तो अगर हम ए और बी को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो होल नंबर मिलेगा क्या, तो यहाँ पे आपको बताया गया है आंसर क्या होगा, कि इसका आंसर क्या आएगा, अगर ए ग्रेटर रहा किससे, बी के मुकाबले, तो मिलेगा। If A is greater than B तो आंसर आपको होल मिलेगा। Ninth question, yes, ninth question में हमें बताया गया है कि लीस्ट नंबर, सबसे छोटा नंबर अगर हम ऐड करें हंड्रेड में तो किससे डिविजिबल हो, एट से डिविजिबल हो पाएगा? तो वो कौन सा लीस्ट नंबर होगा जिसको आप हंड्रेड में ऐड करोगे तो एट से डिविजिबल हो जाएगा? इसका आंसर है फोर। यस, इसका आंसर क्या है? फोर। तो वो एट से डिवि, तो hundred plus four, one hundred and four divisible by eight, तो वो डिवाइड हो जाएगा। यस, एट वन ज़ा एट, ट्वेंटी फोर, now three ज़ा ट्वेंटी फोर, थर्टीन ज़ा, यस, तो ऐसे डिविजिबल हो जाएगा। तो काफ़ी इजी एक्सरसाइज था प्यारे बच्चों। उसके बाद आपको फिलिंग द ब्लैंक्स दिया गया है जो ट्राई आपको करना है। यस, काफ़ी इजी है। और उसके बाद फिर आपके लिए नेक्स्ट चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको लिखना है आपकी नोटबुक में। यस, ओके प्यारे बच्चों।